चलिए आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि Fino Payment Bank का बीसी एजेंट आईडी कैसे बना सकते हो। जी हाँ, बीसी एजेंट आईडी आप कैसे ले सकते हो, वो भी दो से चार दिन के अंदर आपका आईडी एक्टिवेट हो जाता है। दो से चार दिन के अंदर आप काम करना स्टार्ट कर सकते हो। साथ में इस वीडियो में आपको ये भी बताने की कोशिश करेंगे कि आपका आईडी अगर एक्टिवेट नहीं हो रहा है तो किस कारण नहीं हो रहा है, या फिर ज़्यादा लेट हो रहा है, जैसे कि एक सप्ताह, दस दिन, पंद्रह दिन हो गया, तो किस कारण आपका आईडी एक्टिवेट नहीं हो रहा है। क्योंकि मेरे पास अभी दो सॉरी तीन कस्टमर ऐसा है जिसका आईडी जो है अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ है और लगभग बारह से पंद्रह दिन हो चुका है। तो वो भी बताने की कोशिश करेंगे क्या क्या गलती कर बैठते हो जो आपका आईडी एक्टिवेट होने में टाइम लग जाता है। अगर आप कोई भी गलती नहीं करते हो तो दो से तीन दिन या फिर चार दिन में एक्टिवेट हो जाता है। हाँ, यहाँ पर और एक चीज़ है, और बीच में शनिवार और रविवार भी आ जाता है तो वो दो दिन काउंट नहीं किया जाता है, क्योंकि दो दिन बैंक बंद रहता है, जो भी काम होता है ऑफिशियल वो बंद होता है। लेकिन आपके पास बीसी आईडी है, मर्चेंट आईडी है, तो उसमें कोई भी रविवार सोमवार नहीं होता है, आप किसी भी दिन एनी टाइम काम कर सकते हो। तो आईडी कैसे बनाते हैं उसके लिए पहले हम जो न्यू है, जिसको Fino Payment Bank के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है फिर भी आईडी लेना चाहते हैं, तो उसके बारे में हम पहले बताने की कोशिश करेंगे। क्योंकि हो सकता है इस वीडियो को देख के बहुत सारे लोग कॉल करना स्टार्ट कर दे या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज करने लगे कि सवाल पूछने लगे, तो उन सारे सवालों का जवाब मैं पहले आपको देना चाहूँगा, ठीक है, ताकि आप पहले समझ लो, समझने के बाद ही आप हमें व्हाट्सअप करो या फिर हमें कॉल कर सकते हो व्हाट्सअप में। तो चलिए हम यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर देखो एक लिंक है, या फिर आप गूगल में लिख सकते हो। कैसे लिखोगे गूगल में, देखिए यहाँ पर देखो Fino Bank, आपको लिखना है बस यही, Fino bank BC agent ID कैसे ले, ठीक है। क्या लिखना है, Fino bank BC agent ID कैसे ले, या फिर इसका लिंक हो सके तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। और यहाँ पर देखोगे जैसे डाल के सर्च करोगे ये यहाँ पर देखोगे दो नंबर में आ जाता है Fino bank BC agent ID कैसे ले 2021 anytimetips. यहाँ पर क्लिक करोगी तो ये खुल जाता है। यहाँ पर आपको लाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपको पहले पता होना चाहिए कि Fino Payment Bank क्या है, Fino Payment Bank सुविधा क्या क्या है, मतलब टोटल चीजें आपको यहाँ बता के रखे हैं, ठीक है। सबसे पहले तो पहले जानते हैं Fino Payment Bank की कुछ खास बातें, आप ये देख पढ़ पढ़ सकते हो यहाँ पर आके, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर लिखा है अगर मैं फिनो मर्चेंट बन जाता हूँ तो मैं अपने ग्राहकों को कौन सी सेवा दे सकता हूँ। तो आप जैसे ही Fino Payment Bank का बीसी एजेंट आईडी ले लेते हो तो उसके बाद आपको क्या क्या सुविधा मिलता है, तो ये सारी सुविधा यहाँ पर दिया गया है। फिर यहाँ पर लिखा गया है Fino payment bank BC agent ID benefit, क्या फायदा है, तो फायदे के बारे में यहाँ लिखा गया है। फिर यहाँ पर लिखा गया है क्या Fino Bank में आरबीआई से मंजूरी दी है, तो यहाँ पर वो भी लिखा गया है कि आरबीआई से मंजूरी है कि नहीं है Fino Payment Bank के बारे में शायद आप नहीं जानते हो, तो आपके लिए ये बहुत ही यूजफुल जानकारी यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा है क्या होगा यदि मेरा Fino payment bank BC agent ID से लेन देन करते समय पैसा फंस जाए तो, तो यहाँ पर वो भी लिखा गया है क्या करना होता है। सहायता के लिए हम कहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं तो वो भी यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है। यदि मैं अपना Fino payment bank BC agent ID का लॉगिन पासवर्ड भूल जाता हूँ तो कैसे करना है वो भी बताया गया है। साथ में इस चैनल में आपको अपडेट मिलते रहेगा, कोई भी Fino Payment Bank के बारे में नया अपडेट आया या फिर कुछ भी जानकारी आया तो इस चैनल में anytimetips में आपको मिल जाएगा। तो आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ले सक रख सकते हो चैनल को सब्सक्राइब करके। फिर यहाँ पर बताया गया क्या Fino Payment Bank ग्राहकों को डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड मिलेगा। जी हाँ, Fino Payment Bank आप हाथों हाथ हाथों हाथ डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड दे सकते हो। आप डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड आपको मिलेगा कहाँ से, पासबुक मिलेगा कहाँ से, वो भी इस वीडियो के अंत में बताने वाले हैं, क्योंकि पहले आपको दिखाएंगे कि आईडी आपको कैसे बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी जानकारी है ना, जो भी आप जानना चाहते हो Fino Payment Bank के बारे में, वो सभी जानकारी यहाँ पर आपको दिया गया है। साथ में Fino Payment Bank के जो डिस्ट्रीब्यूटर होता है उन डिस्ट्रीब्यूटर का यहाँ पर सर्टिफिकेट भी लगाया गया है। आप चाहो तो आके सर्टिफिकेट भी चेक कर सकते हो। कमीशन के बारे में पूछना है तो कमीशन भी यहाँ दिया गया है। साथ में ये वाला पोस्टर जो देखते हो आप, ये वाला जो कमीशन जो है Fino Payment Bank में महीना महीना में क्या होता है, पर मंथ कुछ ना कुछ ऑफर आता है, पर मंथ कुछ ना कुछ आता है नया ऑफर, कुछ ज़्यादा कमीशन लेके, तो वहाँ पर वो चेक कर सकते हो उसके ऑफिशियल वेबसाइट में। यहाँ कर यहाँ पर आके यहाँ पर जो भी अपडेट आता है सबसे पहले यहाँ पर दिया जाता है। जैसे कि अभी एपीएस बोनाज स्कीम चल रहा है अक्टूबर 2021, यहाँ पर देख सकते हो। इसमें हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक पीडीएफ खुल जाएगा या फिर जेपीजी खुल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो नौ रुपया तक आप कमीशन कमा सकते हो। और किस प्रकार से कमा सकते हो, यहाँ पर कितना में कितना दिया गया है, ये अभी अक्टूबर महीना का है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो अक्टूबर ऑफर। तो प्रत्येक महीना कुछ ना कुछ यहाँ पर ऑफर चलता रहता है। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट में आके चेक कर सकते हो जहाँ पर आप लॉगिन करने वाले हो, ठीक है। जो बीसीआईडी लॉगिन होता है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, साथ में हो सके तो इसका भी लिंक डाल देंगे। आप पूरी जानकारी यहाँ पर ले लेना है। अभी हम दिखाऊंगा कि आप आईडी कैसे बना सकते हो, एजेंट आईडी, ठीक है, बीसी एजेंट आईडी। तो देखिए, अगर आप बीसी एजेंट आईडी लेना चाहते हो तो किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर से ले सकते हो जो Fino Payment Bank का डिस्ट्रीब्यूटर हो, ठीक है। हो सकता है कि आपका नज़दीकी में कोई डिस्ट्रीब्यूटर हो या फिर आपके पास डिस्ट्रीब्यूटर का कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है तो आप हमसे ले सकते हो। तो देखिए, कोई ना कोई डिस्ट्रीब्यूटर से ही आपको बीसी मर्चेंट आईडी लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप मेरे थ्रू ले सकते हो या फिर किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर से आप ले सकते हो। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन लिंक मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, या फिर अगर आप यहाँ पर आते हो तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण लिंक का ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले लिखा गया है Fino payment bank BC agent apply through distributor. तो यहाँ डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू अप्लाई करना है तो इसमें क्लिक करोगे, क्लिक here, क्लिक here में जैसे क्लिक करोगे तो ये पेज खुल जाएगा। इसे खुलने दीजिए, हम ये वाला पहले दिखाते हैं। फिर यहाँ बता के रखा है Fino payment bank BC login link. अब जैसे ही आपका आईडी एक्टिवेट हो जाता है तो उसके बाद आप क्लिक करें, यहाँ पर क्लिक करोगे तो उसके ऑफिशियल वेबसाइट में ले आएगा, यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन एक्टिवेट करने के लिए मतलब आपका आईडी बनाने के लिए मोबाइल से करना पड़ेगा। साथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपके पास मोर्फो या मंत्रा का फिंगरप्रिंट डिवाइस होना चाहिए, ठीक है। आप यहाँ registration apply H B C agent apply जैसे ही क्लिक करोगे ये पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले चार्ज के बारे में बता देते हैं कि पंद्रह सौ रुपया आपको चार्ज लगेगा। ये डिटेल्स आपको सभी भरना है, ठीक है। जो भी कुछ मांग रहा है यहाँ पर सभी डिटेल्स भरना है और पे नाउ में क्लिक करना है। जैसे पेमेंट करते हो तो पूरा डिटेल्स आपका मेरे पास आ जाता है, साथ में बैलेंस भी आ जाता है। और यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर देना मत भूलिएगा क्योंकि हो सकता है हम आपसे कांटेक्ट करें। अब मान लो किसी डिस्ट्रीब्यूटर को आपने पेमेंट कर दिया, ठीक है। मान लो बहुत सारा डिस्ट्रीब्यूटर ऐसा होगा कि कोई इससे कम में आईडी दे रहा होगा, तो हम क्या बोलेंगे, आप जहां आपको कम मिले या फिर जहां भी आपको सस्ता मिले वहीं आप ले सकते हो। ये जरूरी नहीं कि आप हम ही से लो या फिर आप ये नहीं, या फिर आप मुझे ये नहीं बता सकते हो कि आप पंद्रह सौ रुपया ले रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपको जहाँ सस्ता पड़ रहा है वहीं पर लेना है, लेना है आपको, ठीक है। तो आप जैसे ही पेमेंट कर लेते हो, पेमेंट के बाद क्या होता है, आपको जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर को आपने पेमेंट किया वो डिस्ट्रीब्यूटर आपको एक आईडी पासवर्ड देता है, ठीक है। वो आईडी पासवर्ड लॉगिन करके खुद का आईडी बना लेना है। तो चलिए मैं वही प्रोसेस दिखाता हूँ आपको कि मान लो आपने पेमेंट कर दिया, उसके बाद आपको डिस्ट्रीब्यूटर एक आईडी पासवर्ड देता है, वो आईडी पासवर्ड आपके मोबाइल के थ्रू लॉगिन करना पड़ेगा। मोबाइल में मोबाइल एप्लीकेशन आता है, मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड लिंक वगैरह सब कुछ वो डिस्ट्रीब्यूटर बता देगा। जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से लेते हो, चाहे आप हमसे ले रहे हो या फिर किसी से भी ले रहे हो, तो वो डिस्ट्रीब्यूटर आईडी मिलने के बाद आप मोबाइल में लॉगिन करोगे। तो चलिए हम आगे का प्रोसेस दिखाते हैं, लास्ट में और भी पासबुक और एटीएम के बारे में बताएंगे। चलिए हम आपको पहले वो दिखा देते हैं कि आपका बीसी एजेंट आईडी कैसे बनाना है Fino Payment Bank का। आप जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर को पेमेंट करते हैं वो डिस्ट्रीब्यूटर क्या करेगा, आपको एक आईडी और पासवर्ड देगा। वो आईडी पासवर्ड लॉगिन करना है, कुछ इस तरह शो करेगा। लॉगिन करते ही कुछ इस तरह से डैशबोर्ड आएगा। अब डैशबोर्ड आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो एक मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर सर्च में क्लिक करना है। चलिए हम दिखा देते हैं आपको। यहाँ पर एक याद रखोगे, ये मोबाइल नंबर पहले कभी फिनो के ऑफिशियल वेबसाइट में या फिर कभी भी फिनो के लिए यूज किया हुआ ना हो। एक न्यू नंबर डालना है, यूनिक नंबर, जो फिनो के ऑफिशियल वेबसाइट में कभी यूज ना किया हो या फिर किसी के थ्रू। यहाँ मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सर्च में क्लिक करना है। फिर आपको ये ऑप्शन आएगा ओपन एसी, तो आपको ओपन एसी में क्लिक करना है। तो ओपन एसी में क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार आ सकता है। फिर यहाँ पर देखोगे नीचे आ गया बीसी पूल अकाउंट, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। फिर आपका डिवाइस कनेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिवाइस है। अगर कनेक्ट नहीं करोगे तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। जो भी आपका डिवाइस होगा वो सिलेक्ट कीजिएगा। तो मेरा ओ टी ऑन नहीं है तो इसे हम ओटीजी ऑन कर लेते हैं पहले, और पहले डिवाइस कनेक्ट करके रखना है आपको सही तरीके से, ठीक है। तो ये काम करना स्टार्ट कर देगा। अभी हम क्या करेंगे, इसे हम बैक कर देते हैं। यहाँ पर देखो मोरफो सेलेक्ट हो चुका है। फिर से हम बीसी पूल अकाउंट में क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे ध्यान दोगे तो यहाँ कुछ भी चेंजेस नहीं करना है आपको। होल्डिंग टाइप में आपको इंडिविजुअल रहने देना है और सेलेक्ट टाइप में मर्चेंट रहने देना है। आपको सिर्फ नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर कोई होशियारी मत करना कि डिस्ट्रीब्यूटर सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर मर्चेंट ऑनबोर्डिंग में आपको अदर सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। मर्चेंट ऑनबोर्डिंग में आपको अदर सेलेक्ट कर देना है और कुछ नहीं करना है, और सिर्फ आपको ई के वाई सी में क्लिक करना है। अब जैसे ई के वाई सी में क्लिक करोगे आपके पास इस तरह का एक पेज आएगा। आधार नंबर डालना अपना और के वाई सी में क्लिक करना, आपका फिंगरप्रिंट लगाना। जैसे ही फिंगरप्रिंट लगाओगे तो अगला पेज ये आएगा, ठीक है। मतलब आपके आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स लेके आ जाएगा फोटो के साथ। तो जो भी डिटेल्स है आधार कार्ड में वो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा और जो फिल नहीं है उसे फिल करना होगा। तो चलिए हम इसे आपको दिखा देते हैं कंप्लीट। ये सिंगल है तो इसे सिंगल में रहने दीजिए, अगर मैरिड है तो मैरिड में कर दीजिएगा। तो यहाँ पर ईमेल आईडी मांग रहा है, मोबाइल नंबर पहले से फील्ड है जो मोबाइल नंबर डाले थे, तो यहाँ आपका ईमेल आईडी दे देना है, सही ईमेल आईडी देना है। जो भी डिटेल्स डालोगे केयरफुली डालोगे, मतलब ध्यान से डालोगे और सब कुछ स्पेलिंग भी सही देना चाहिए, ठीक है। नॉमिनी नाम हो या फादर नाम हो या फिर आपका मदर नाम हो, जिसका भी नाम दोगे, डीओबी दोगे, वो सही सही डीओबी वगैरह देना है। अगर कहीं गलत करते हो तो आपका रिजेक्ट हो जाता है, फिर जाके उसको दोबारा प्रोसेस करना पड़ता है, फिर जाके मतलब री रीसबमिट करना पड़ता है, फिर जाके वो आगे बढ़ता है। ईमेल आईडी डालने के बाद फादर नाम का ऑप्शन है, फादर नाम में फादर नाम डाल दोगे। हालांकि ये थोड़ा ब्लर करना पड़ रहा है क्योंकि यूट्यूब का पॉलिसी है कि आप कुछ डिटेल्स दिखा नहीं सकते हो किसी को। तो फादर नाम डालने के बाद आपको मदर नाम का ऑप्शन आएगा, मदर नाम भी डाल देना है। मदर नाम के लिए मम्मी का अपना वोटर कार्ड देख लेना है या फिर आधार कार्ड। फिर यहाँ पर देख सकते हो ऑक्यूपेशन है, ऑक्यूपेशन में आप क्या करते हो, सैलरीड पर्सन हो, एग्रीकल्चर करते हो, तो यहाँ सेल्फ एम्प्लॉय कर देते हैं, इसका खुद का बिजनेस है। फिर यहाँ एजुकेशन आपको बताना है कि आप कितना पढ़े लिखे हो, तो वो सिलेक्ट कर देना है। ये ग्रेजुएट है, अनग्रेजुएट कर दिए। अब यहाँ मेलिंग एड्रेस में आपको सिर्फ आधार सेम एड्रेस में क्लिक करना है, नीचे वाला में नहीं करना है, ठीक है। आपका जो आधार में एड्रेस है वो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा नीचे, address same as Aadhaar address, उसमें क्लिक कर देना है। और नीचे करना है ये आपका पिन कोड वगैरह सब कुछ एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद नीचे करना है अपना स्टेट डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर सिर्फ ब्लॉक सेलेक्ट करना है, मतलब आपका थाना, यहाँ आपका थाना शो कर देगा, जो भी आपका थाना होगा ब्लॉक होगा, तो यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। फिर यहाँ सेंटर का एक ऑप्शन है, सेंटर में देखिए हो सकता है आपका आपका पंचायत का नाम आ जाए, आपका ब्लॉक का नाम आ जा, आ जाए, या फिर आपका गांव का नाम आ जाएगा। तो यहाँ सही से खोज लेना है। आपका गांव का नाम मिल गया तो ठीक है, गांव का नाम सेलेक्ट कर दो, या फिर आपका पंचायत का नाम मिल रहा है तो पंचायत सेलेक्ट कर दो, या फिर आपका ब्लॉक का नाम मिल रहा है तो ब्लॉक सेलेक्ट कर दो, ठीक है। जो भी यहाँ शो कर रहा है आपका वो शो कर, वो सेलेक्ट कर देना है। तो इसका जो है गांव का नाम शो नहीं कर रहा है तो इसका हम डाल देते हैं, इसका पंचायत का पंचायत सेलेक्ट कर देते हैं यहाँ पर। तो इसका पंचायत खोज लेते हैं पहले, तो पंचायत इसका सेलेक्ट कर दिए। फिर इस बॉक्स में आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर वर्क एड्रेस, मतलब इस बार आप काम कहाँ करोगे वो तो आपका एड्रेस कंप्लीट हो गया, लेकिन आप जो आप शॉप खोल रहे हो, जो जहाँ पर आप फिनो का बीसी पॉइंट ओपन करोगे वो एड्रेस आपको देना है। तो अगर सेम है तो वही एड्रेस डाल देना है जो आधार कार्ड में एड्रेस है, और जहाँ पर आप ये दुकान चलाओगे सेम है तो सेम एड्रेस डाल देना, अगर अलग है तो अलग एड्रेस डाल सकते हो। फिर यहाँ पर आपका पिन कोड डालते ही आपका स्टेट और डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिक फाइंड कर लेगा ये, तो पिन कोड डाल देना, ऑटोमेटिक ये आपका स्टेट और डिस्ट्रिक्ट फाइंड कर लेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको फिर से ब्लॉक का ऑप्शन आ जाएगा, फिर से आप अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लोगे। फिर से सेंटर का ऑप्शन आएगा तो अपना सेंटर फिर से जो भी मिले, गांव मिले तो गांव सेलेक्ट कर लेना, अगर आपका ब्लॉक मिले तो ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए इसका वही सेलेक्ट कर देते हैं, इसका पंचायत का नाम, क्योंकि इसका पंचायत ही यहाँ शो कर रहा है, इसका गांव का नाम यहाँ शो नहीं कर रहा है। फिर आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है। नेक्स्ट में जैसे क्लिक करोगे यहाँ ऑथेंटिक करना बोलेगा, तो ऑथेंटिक कर लेना। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है फिंगर में, तो फिंगर जलना जलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अपना अंगूठा लगाओगे कुछ इस तरह से सक्सेस हो जाएगा। आप सबमिट में क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट में क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए इसके बाद आ गया आपका बिजनेस। तो मंथली मंथली इनकम कितना है वो आपको बताना है। फिर मैं मतलब सालाना कितना इनकम है वो आपको बताना है। अब यहाँ नेचर ऑफ बिजनेस, मतलब किस टाइप का आप बिजनेस कर रहे हो, काम कर रहे हो अभी फिलहाल, तो वो सिलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर देखो एक साइबर कैफे, एक्रो, जेरोक्स, स्कैन, ETC, तो यही आप सेलेक्ट कर दोगे क्योंकि आप एक आपके पास कोई दुकान ही होगा तभी जाके आप ये ले रहे हो। फिर आपको यहाँ पर आपको शॉप का फोटो देना है, शॉप का फोटो देना है। अगर आपका दुकान है तो वहाँ पर खड़ा हो जाओगे दुकान के सामने और किसी से मोबाइल से कैप्चा करवा लोगे। तब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे तो फोटो खुल जाएगा, कैमरा खुल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ये सब सेलेक्ट करेंगे। चलिए हम इसका फोटो ले लेते हैं पहले। यहाँ पर देख सकते हो इसका फोटो क्लिक कर चुके हैं। अब ओके करते हैं तो यहाँ फोटो आ गया। यहाँ पर फोटो कुछ इस तरह से आएगा। फिर यहाँ पर आप, आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कि आप कितना दिन से ये बिजनेस कर रहे हो, तो आप छः से बारह कर देना या उससे ज़्यादा से दिन से कर रहे तो वो कर देना। तो ये लगभग सात या आठ महीना हुआ है तो इसका छः से बारह कर दिए। फिर यहाँ पर आपको ये बता रहा है कि आपके दुकान में कितना कस्टमर आ रहा है, तो वो आप सेलेक्ट कर दोगे, पचास तक कर दोगे। फिर कितना दुकानदार में कितना आदमी काम कर रहा है वो सेलेक्ट कर दोगे। फिर यहाँ पर कितना देखिए आपका जो दुकान है वो किस तरह का बेटर है या बढ़िया का स्थिति में है, तो आप यहाँ गुड कर दोगे फिर यहाँ बता रहा है कि कैश डिपॉजिट मतलब लेन देन कितना तक हो जाता है, तो यहाँ पचास ट्रांजैक्शन बता दिए हैं। फिर यहाँ पर देखोगे एक ऑप्शन मिल जाता है, इन सभी में आपको टिक कर देना है और ओके में क्लिक कर देना है। फिर एजुकेशन फिर से आपको बताना है कितना एजुकेशन है, तो ग्रेजुएट कर दिए इसको। अब ये बता रहा है कि, कि कोई अदर्स बिजनेस बिजनेस है आपका, तो यहाँ पर हम येस कर देते हैं। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है मतलब खुद के जगह में काम कर रहे हो, मतलब जो आपका दुकान है वो खुद के जगह में है या फिर दूसरे रेंट में रह रहे हो, तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है और नीचे वाले ऑप्शन में नो, फिर यहाँ टिक करना है। टिक करने के बाद आपको ये देख लेना है और एक्सेप्ट में क्लिक कर देना है और फिर नेक्स्ट में आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखो एक इस्टेब्लिशमेंट, यहाँ पर एक एरर आया, तो ये वाला ऑप्शन हम छोड़ दिए होंगे, तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर देखो फोटो के पहले यहाँ पर बता रहा है कि आप जो दुकान कर रहे हो वो घर खुद का दुकान है, मतलब खुद के जगह में दुकान है, तो हम हाँ कर दिए और नेक्स्ट में क्लिक किए। अब यहाँ पर देखो ये पैन कार्ड का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर पैन कार्ड मस्त होगा तो इसलिए आप पैन नंबर डालोगे और पैन कार्ड का फोटो कर लोगे। इसमें टिक नहीं करना है, अगर पैन कार्ड नहीं है तो आप आईडी मत लीजिए, उसमें और थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पैन नंबर सबसे पहले डालोगे और पैन कार्ड का फोटो यहाँ पर कर लोगे सही से, क्लियर से, ठीक है। तो चलिए यहाँ पैन नंबर डाल देते हैं और यहाँ फोटो इसका अपलोड कर देते हैं। पैन नंबर डालते ही ऑटोमेटिक वैलिड वैलिडेशन कर लेगा कि पैन नंबर सही है या गलत है। अगर गलत डालोगे तो ये बता देगा। तो चलिए उसके बाद आपको फ़ोटो क्लिक करना है, इसमें क्लिक करके जैसे ही इस फोटो वाले जगह पे आप क्लिक करोगे, कैप्चा में क्लिक करोगे तो इस तरह से कैमरा खुल जाएगा आपको सही ढंग से, ठीक है, मतलब क्लियर दिखाई दे उस तरह से आपको पैन कार्ड का फोटो ले लेना है और ओके में क्लिक कर देना है। ये इस तरह से शो करेगा, लेकिन रहने दो, ऐसे ही रहेगा ये। अब यहाँ देखिए फैक्ट का ऑप्शन है, फैक्ट डिक्लेरेशन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। फिर एक्सेप्ट यहाँ पर इंडियन कर देना है, ठीक है, I am Indian resident, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके नॉमिनी नाम फिलअप करना है, ठीक है। आप जिसका भी नॉमिनी रखना चाहते हो, मान लो फादर का रखना चाहते हो तो फादर का जो भी नाम है आपके आधार कार्ड में या उसके आधार कार्ड में वही नाम देना है। तो नॉमिनी नाम इसका फिलअप कर देते हैं। उसके बाद नॉमिनी का डीओबी देना है और रिलेशनशिप बताना है कि ये कौन लगता है आपका, जिसका नॉमिनी आप नाम डाले हो वो आपका कौन है, फादर है, मदर है, भाई है, बहन है या कोई अदर है, तो वो आपको सिलेक्ट करना है। उससे पहले डीओबी भरना है तो डीओबी हम डाल देते हैं। फिर नॉमिनी, फिर यहाँ एक ऑप्शन मिल जाता है कि ये कौन है आपका, तो फादर है तो फादर सेलेक्ट कर देते हैं। नॉमिनी एड्रेस कौन सा है तो यहाँ पर हम इसमें टिक कर देते हैं, तो जो आपका एड्रेस है वही एड्रेस फिलअप हो जाएगा। अब ये सब आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है, आपको सिर्फ कैटेगरी में क्लिक करना है। कैटेगरी में क्लिक करते ही यहाँ पर पूछेगा कि आप शेड्यूल कास्ट हो या ओबीसी हो, जनरल हो, वो आपको सिलेक्ट करना है। फिर टोटल फैमिली इनकम बता रहा है, मतलब कितने लोग इनकम करता है, तो दो लोग इनकम करता है और कितना इनकम हो जाता है पर मंथ, तो इसका हम भर देते हैं जो भी है। टोटल फैमिली में कितना आदमी है और फैमिली में कितना आदमी इनकम कर रहा है। यहाँ पेमेंट डिटेल्स, पेमेंट डिटेल्स में आपको जीरो कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको जीरो कर देना है, यहाँ पर कोई भी अमाउंट नहीं भरना है। और इन दोनों में से सिर्फ ऊपर वाले बॉक्स में टिक करना है और नीचे वाले बॉक्स में बीच वाला छोड़ देना है। अब यहाँ पर आ जाता है लेफ्ट और राइट, तो यहाँ 200 उंगली का आपका फिंगर लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर बता के रखा है, यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर बता के रखा है कि कम से कम 40% आना चाहिए, ठीक है, क्वालिटी 40%। तो हम जिस भी उंगली में क्लिक करेंगे उसी उंगली को आपको फिंगरप्रिंट में देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसका 144 क्वालिटी आया है, तो ये सही है, ओके कर देते हैं। थंब क्वालिटी यहाँ लिखा हुआ है कि 40 होना चाहिए, तो इसका 140 आ गया। अब हम दूसरे वाले में क्लिक करते हैं, दूसरे उंगली में, तो वही उंगली इसको रखना होगा। अब हम इसमें क्लिक करते हैं, अभी ये वाला उंगली रखेगा। अब यहाँ पर देखो इसका कैप्चा आया बिरानवे, नाइन्टी टू, तो ये सही है। फिर से एक बार रिकैप्चा कर लेते हैं, अगर बढ़ जाए तो। देखिए 112 आ गया, चलिए हम ओके कर देते हैं। तो फिर से ये वाला नेक्स्ट, मतलब दोनों हाथ का उंगली को आपको दस, दसों का स्कैन करना होगा, ठीक है। तो ये अभी तक 3 हो चुका है और 2 कर लेते हैं फटाफट। तो यहाँ पर देखोगे ये पांचों सक्सेस हो चुका है। और रेड कलर में देखोगे 40 मांगा है इसका क्वालिटी, तो इसका एक पहले लेफ्ट साइड लिए, अब राइट साइड में लेंगे, तो राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखोगे ये दसों उंगली कंप्लीट हो चुका है। इसका स्कोर देखोगे 128, 112, और यहाँ पर क्वालिटी कितना मांगा है, थंब क्वालिटी 40, 40। उसके बाद इस बॉक्स में आपको टिक करना है, फिर एक्सेप्ट में क्लिक करना है। एक्सेप्ट में जैसे क्लिक करोगे नेक्स्ट में क्लिक करना है। अब लास्ट फिंगर लगेगा, आप कोई भी उंगली लगा दो, लास्ट फिंगर लगाते ही इस बार ओटीपी जो आएगा वो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर में आएगा, ठीक है, जो आपने मोबाइल नंबर डाला था। तो चलिए वो ओटीपी आने दीजिए, वहाँ पर ओटीपी डाल के हम सबमिट कर देंगे। अगर नहीं आता है तो लेफ्ट साइड में देखोगे, सॉरी राइट साइड में रिसेंट का ऑप्शन है, आप रिसेंट भी कर सकते हो। ओटीपी डाल चुके हैं। अब देखो ये फाइनली जो है सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर देखोगे इसका अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी सब कुछ दिखा रहा है। तो इसको दूसरे मोबाइल से आपको फोटो कर लेना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते हो। आप जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से आप कनेक्ट हो रहे हो ये स्क्रीनशॉट वो लेगा, इसलिए ये स्क्रीनशॉट ले नहीं सकते हो, आप दूसरे मोबाइल से फोटो कर लो, ठीक है। अगर आप हमसे आईडी बनवा रहे हो तो ये वाला चीज़ हम लेंगे आपसे, तो इसलिए इसका फोटो ले लेना दूसरे मोबाइल से और हमें व्हाट्सअप करना होगा, ठीक है। तो चलिए ये कंप्लीट हो चुका है, इसे हम फिनिश करते हैं। फिर आपका आईडी जो है लगभग 2 से 3 दिन के अंदर, ये जैसे ही कंप्लीट हो जाता है 2 से 3 दिन के अंदर आपका आईडी जनरेट, सॉरी एक्टिवेट हो जाता है। हालांकि आईडी तो जनरेट हो चुका है, जो कस्टमर आईडी है वही आपका आईडी हो गया, बीसी आईडी, ठीक है। चलिए एक बार चेक करके दिखा देते हैं फिर से, जो फर्स्ट में मोबाइल नंबर डाले थे वही मोबाइल नंबर डाल के देखोगे तो इस बार ये बताएगा कि आपका ऑलरेडी अकाउंट बन चुका है। तो यहाँ पर जैसे ही डालोगे तो यहाँ पर दिखा रहा है इसका पूरा डिटेल्स, यहाँ पर देख सकते हो पूरा डिटेल्स आ गया। इस बार बीसी पूल अकाउंट का ऑप्शन नहीं मिला, ठीक है। तो आपने जैसे ही अपना आईडी जनरेट कर लिए हो, स्क्रीनशॉट ले लिए हो, स्क्रीनशॉट हमें भेजना पड़ेगा। स्क्रीनशॉट भेजने के बाद आपको लगभग अगर शनिवार और रविवार बीच में नहीं पड़ा तो आपका लगभग दो से तीन दिन के अंदर आपका आईडी एक्टिवेट हो जाता है। अब आईडी एक्टिवेट होने के बाद आपको यहाँ पर आके लॉगिन नहीं करना है, फर्स्ट टाइम आपको मोबाइल एप्लीकेशन से ही लॉगिन करना होगा, ठीक है। फर्स्ट टाइम आपको जिस एप्लीकेशन से आपने आईडी बनाया उसी एप्लीकेशन को ओपन करना है, खुद का आईडी डालना है, खुद का पासवर्ड डालना है और आईडी और पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में ही एसएमएस किया जाता है फिनो के तरफ से। जी हाँ, फिनो के तरफ से ही आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एसएमएस के थ्रू आ जाता है कि आपका आईडी ये रहा, आपका पासवर्ड ये रहा। जैसे ही आ जाता है आप अपना एप्लीकेशन खोलो फिनो मित्रा और उस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप अपना आईडी पासवर्ड बना लो। फिर बनाने के बाद यहाँ पर आके लॉगिन कर सकते हो डेस्कटॉप में या लैपटॉप में, ठीक है। और बात रहा आप पासबुक के बारे में और एटीएम के बारे में। देखिए एटीएम आपको स्टॉक रखना होता है, जैसे कि मान लो आप किसी का अकाउंट ओपन करोगे तो तुरंत आपको एटीएम कार्ड देना होगा, ठीक है। तो एटीएम के लिए आपको स्टॉक रख, एटीएम आपको स्टॉक रखना पड़ता है, आप ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। आप जैसे ही आपको आईडी मिल जाता है, आपका आईडी एक्टिवेट हो जाता है, उसके बाद आपका डिस्ट्रीब्यूटर बता देगा कि आप एटीएम कैसे ऑर्डर कर सकते हो। एक बार में दस एटीएम ऑर्डर कर सकते हो और एक एटीएम में लगभग बीस रुपया या पच्चीस रुपया कटेगा आपके वॉलेट से, ठीक है। मान लो दस आपने ऑर्डर किया तो अढ़ाई सौ रुपया कटेगा या सॉरी या साढ़े तीन सौ रुपया कटेगा, ऐसे बीस या पैंतीस रुपया है कट जाएगा, लेकिन वो बैलेंस आपको वापस मिलेगा, ठीक है। कैसे मिलेगा? आप जैसे अकाउंट ओपन कर देते हो किसी का सक्सेसफुली, आप जैसे एटीएम दे देते हो, उसका एटीएम एक्टिवेट कर देते हो, तो वो बैलेंस आपको आपके वॉलेट में वापस कर देता है, ठीक है। अब जब तक आपके दुकान में स्टॉक है एटीएम कार्ड, तब तक आपका पैसा फंसा हुआ रहेगा, लेकिन जैसे ही किसी का अकाउंट ओपन करके आपने उसका एटीएम एक्टिवेट कर दिए तो वो बैलेंस आपको वापस मिल जाता है जो आपने एटीएम बुक करते समय पैसा लगाए थे। और पासबुक का मतलब पासबुक कैसे प्रिंट कर सकते हो? पासबुक देखिए आप नॉर्मली प्रिंट कर सकते हो, जैसे कि आप ए फोर पेपर में डाउनलोड करके प्रिंट करके दे सकते हो, या फिर उसका पासबुक भी आता है, उसका Fino Payment Bank नहीं देता है, उसका पासबुक अलग से आता है। वो पासबुक अगर लेना चाहोगे तो उसके लिए अलग से चार्ज लगता है, लेकिन पासबुक का बैलेंस जो है वापस नहीं मिलता है। आप जो भी चार्ज है दस रुपया बीस रुपया पासबुक का, वो अलग से देना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ सभी जानकारी आपको मिल गया होगा इस वीडियो में। और अगर आप लेना चाहते हो तो यहाँ पर आ जाइएगा और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन में क्लिक कर लीजिएगा, Fino Fino bank BC agent apply through distributor. यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे ये पेज खुल जाएगा। ये पेज खुलने के बाद आपको सब डिटेल्स भरना है, सही सही व्हाट्सअप नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर सही सही डालना है, पेमेंट करना है। जैसे ही पेमेंट करोगे डिटेल्स आ जाएगा, हम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे, या फिर आप हमसे व्हाट्सअप में बात करना चाहते हो तो यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर भी दिया गया है। तो चलिए इस वीडियो में यही था, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना, साथ में चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते फिर एक नए वीडियो में नेट के साथ, तब तक के लिए टाटा।